आज मैं आपको Dhoti Salwar banana बताऊंगी। तो इसके लिए यहाँ पर मेरे पास 2 मीटर क्रेप कपड़ा है, तो आप कोई भी कपड़ा यूज़ कर सकते हो। सबसे पहले कपड़े को खोलेंगे और इसको एक बार फोल्ड करेंगे। इस तरीके से एक बार फोल्ड करना है कपड़े को। तो यहाँ पर कपड़े की 2 लेयर मिली है, देख सकते हैं इस साइड खुला हुआ है और दूसरी साइड बंद है। तो यहाँ पर मैं बंद साइड से कपड़े को उठाऊंगी और डायगनली कपड़े को फोल्ड कर देना है। तो एक ट्रायंगल शेप में कपड़े को फोल्ड करना है। तो देख सकते हैं इस तरीके से डायगनली मैंने फोल्ड किया है कपड़े को और साइड में जो एक्स्ट्रा कपड़ा बचा है उसे काट देंगे। यहाँ पर कपड़े की 4 लेयर मिलेंगी। तो इस साइड पे हम आसन की मार्किंग करेंगे और नीचे की साइड पे हमारा पोचा आएगा। तो यहाँ पोचे के लिए 2 इंच छोड़ देंगे और यहाँ Salwar की जो रेडी लेंथ है वो है 38 इंच। तो नीचे 2 इंच पोचा छोड़ते हुए 36 इंच लंबाई की मार्किंग करेंगे और 2 इंच हमारी बेल्ट हो जाएगी। तो यहाँ 36 इंच लंबाई मार्क की है और नीचे से अब पोंछे के लिए 5.5 इंच पे निशान लगाना है। तो आपके पोंछे की चौड़ाई जितनी हो आप उतना निशान लगाइए। यहाँ ऊपर की साइड सीधी लाइन बना लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को हटा देंगे। तो यहाँ एक्स्ट्रा कपड़े को मैंने हटा दिया है। यहाँ आसन की मार्किंग करेंगे तो आसन के लिए हिप राउंड का चौथाई भाग लेते हैं और उसमें 2 इंच लूजिंग रखते हैं। तो यहाँ पे 38 का हुआ 9.5 और 9.5 में 2 इंच 11.5। तो ऊपर से 2 इंच बेल्ट का छोड़ते हुए मैंने 9.5 इंच आसन का लिया है। 2 इंच आगे की तरफ क्रॉच कर्व के लिए लिया है। अब बॉक्स बना लेंगे और क्रॉच का कर्व बना देना है। हल्की सी गोलाई देनी है आसन में। और जो नीचे पोचा के लिए मार्किंग की थी उस पर भी कट बना लेना है। अब जो ये साइड है, साइड पे हमें 1.5 इंच पे निशान लगाना है सीधा और Cutting कर लेनी है। ये हमारी प्लेट का सेंटर होगा। ओपन करने पे इस तरीके से fabric आएगा। तो यहाँ पे कपड़े की इस तरीके से 2 परत निकलेंगी।
तो ये दोनों साइड Salwar के निकल आएंगे इस तरीके से। Salwar की सिलाई करेंगे। इसके लिए यहाँ से बॉटम तक हमें सिलना है। तो बॉटम में जहाँ हमने पोछे का कट लगाया था वहीं तक सिलाई करनी है। दोनों पार्ट में सीधी सिलाई देनी है। तो कपड़े को इस तरीके से रखते हुए जहाँ पर पोंछे का कट है वहाँ तक सिलना है। इस Salwar को सिलना बहुत ही आसान है। तो यहाँ पर पोंछे तक यहाँ पर सिलूँगी मैं। तो पोंछे तक सिलाई करने के बाद नीचे तिकोना आकार इस तरीके से आएगा। इसको भी डबल फोल्ड करते हुए सिलाई दे देनी है। इसको ईज़िली आप फोल्ड कर सकते हो। दूसरी साइड भी डबल फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है। इस तरीके से ईज़िली ये Salwar का पोचा बन गया है। अब इसी तरीके से दूसरा पार्ट है Salwar का, उसे भी सिल लेंगे सीधी सिलाई देते हुए। जहाँ तक पोछे का कट है वहीं तक सिलना है और नीचे फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर मैंने दोनों पार्ट को सिल लिया है और बॉटम से ये देख सकते हैं पोचा हमारा खुला हुआ रहेगा। अब आसन को जोड़ेंगे तो आसन को इस तरीके से पकड़ते हुए सीधी सिलाई लगानी है। बहुत ही ईजिली आप आसन को ज्वाइंट कर सकते हो। तो यहाँ पर आसन पे मैंने डबल सिलाई दे दी है। अब इसको ओपन कर लेंगे।
अब जो साइड कट था हमारा प्लेट्स वाला, साइड कट पे भी सीधी सिलाई लगानी है। दूसरी साइड भी साइड कट पे सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे साइड कट पे मैंने सिलाई दे दी है। सिलाई देने के बाद इस तरीके से ये प्लेट्स का सेंटर हो जाएगा, जो कि हमारी कमर की साइड पे आएगा। इसी की दोनों साइड पे हमें प्लेट्स डालनी होंगी। तो ध्यान देना है, जो हम प्लेट्स डालेंगे उनका मुंह इसी सेंटर की तरफ होना चाहिए। तो मैं अब आपको प्लेट्स डालना बताऊंगी। तो जैसा कि मैंने बताया, प्लेट्स का जो फेस है वो इस सेंटर की तरफ होना चाहिए। तो इस साइड को फोल्ड करते हुए प्लेट्स को डालेंगे। एंड यहाँ पर प्लेट्स आपको ध्यान देना है, जो हमारा हिप राउंड था 38, उसमें 4 इंच की लूजिंग लेनी है, हो जाएगा 42 और 42 को 4 से डिवाइड करेंगे तो आ गया 10.5 इंच। तो 4 पार्ट में प्लेट्स को डालना है यहाँ पर। तो हर पार्ट में 10.5 इंच तक की प्लेट्स डालनी है हमें। जैसे कि इस साइड प्लेट्स हम डालेंगे तो प्लेट्स हमें इतनी डालनी है कि हमारा जो साइड पे है 10.5 इंच तक आ जाए। तो मैं आपको यहाँ पे मेज़र करके बताती हूँ। तो सेंटर से आसन तक 10.5 इंच आ रहा है मेरा यहाँ। इसी तरह दूसरी साइड भी सेंटर से आसन तक 10.5 इंच आ रहा है। अब इसी तरीके से बैक साइड पे प्लेट्स डाल लेंगे। बैक साइड पे भी 10.5 इंच आना चाहिए। तो आप अपने नाप के अकॉर्डिंग करिए। यहाँ बैक साइड पे भी प्लेट्स डालेंगे और ध्यान दें प्लेट का जो फेस रहेगा वो सेंटर की तरफ ही होना चाहिए, अपोजिट नहीं होना चाहिए उससे। तो सेंटर की तरफ फेस करते हुए इस तरीके से प्लेट्स डाल लेनी है। 2 meter kapde से ईज़िली आप बहुत ही घेरदार धोती सलवार बना सकते हो। सो, इस तरीके से बैक साइड भी प्लेट्स डाल दी है मैंने। अब यहाँ पर बेल्ट बनाएंगे। तो बेल्ट के लिए यहाँ पे मैंने 4.5 इंच चौड़ी पट्टी ली है।
इस पट्टी को जब हम फोल्ड करेंगे तो ये पट्टी ढाई इंच की रह जाएगी और सिलने के बाद दो इंच की हमारी बेल्ट रेडी हो जाएगी। इसकी लंबाई मैंने यहाँ पे ली है फोर्टी एट इंच। थोड़ा एक्स्ट्रा ही लेना है कपड़ा। इस बेल्ट को इस तरीके से रखते हुए सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगाते हुए बेल्ट को अटैच कर लिया है। अब बेल्ट को अंदर की साइड फोल्ड करना है। तो इस तरीके से डबल फोल्ड करना है, अंदर फोल्ड करना है थोड़ा और फिर इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। देख सकते हैं इस तरीके से सिलाई लगाते हुए मैंने बेल्ट अटैच कर ली है और थोड़ा सा इसको खुला हुआ रखा है। इसमें Elastic डालेंगे। तो यहाँ पर Elastic आपको अपने कमर की नाप से चार पाँच इंच कम लेनी है। तो यहाँ पर मैंने अट्ठाईस इंच Elastic ली है। अब Elastic को ज्वाइंट कर लेंगे और अंदर की तरफ सेट कर लेंगे खींचते हुए, और जो ओपन पार्ट है उसको भी सिलना है और सेंटर पे भी आप सिलाई लगा सकते हैं। तो देख सकते हैं कितना ईजिली हमने ये Dhoti Salwar बना ली है। बैक साइड भी देख सकते हैं, इसका सेम लुक आएगा। फाइनल लुक Salwar का कुछ इस तरीके से आएगा।